मैं डॉक्टर जी के द्विवेदी, सहायक आचार्य, शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज। आज विश्वविद्यालय के ऑनलाइन क्लासेस में मैं सभी शिक्षार्थियों का स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता ही है कि यह विश्वविद्यालय दूरस्थ शिक्षा पद्धति पर आधारित है। समय की मांग भी है। कोरोना काल में शिक्षार्थियों को फेस टू फेस या संस्था के माध्यम से शिक्षा दिया जाना संभव नहीं हो पा रहा है। ऐसी स्थिति में आज हम MA EDUCATION के शिक्षार्थियों के लिए शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य विषय के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ, उद्देश्य एवं महत्व के विषय में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, संसार की समस्त वस्तुएं परिवर्तनशील हैं। मानव जीवन जन्म से मृत्यु तक परिवर्तनशील है। कह सकते हैं आप कि जब बच्चा जन्म लेता है तो जन्म लेने से प्रौढ़ावस्था तक की स्थिति में अनेकों प्रकार के परिवर्तन परिलक्षित होते हैं। जन्म के समय बालक के अंदर सत्यम शिवम सुंदरम का अद्वितीय समावेश होता है, लेकिन बालक ज्यों-ज्यों बड़ा होता जाता है उसके अंदर संसार में व्याप्त समस्त अनुभवों का समावेश होता है। जिस प्रकार की शिक्षा दीक्षा बालक को दी जाती है, उसी प्रकार की शिक्षा दीक्षा का असर बालक के व्यवहार पर पड़ता है। किसी भी राष्ट्र का विकास वहाँ की शिक्षा व्यवस्था पर निर्भर करती है। शिक्षा के संदर्भ में महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मन और आत्मा में अंतर्निहित सर्वोत्तम अंश का प्रकटीकरण है। किसी भी बालक का सर्वोत्तम विकास शिक्षा के द्वारा ही हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में व्यापक बदलाव मनोविज्ञान के अध्ययन के माध्यम से संभव है। मनोविज्ञान के माध्यम से बालकों की प्रवृत्ति, मन, मस्तिष्क, व्यक्तित्व, बुद्धि, कल्पना, तर्क, विवेचना, रुचि, अवधारणा, स्मृति, विस्मृति, सृजनात्मकता की विवेचना सुगमता के साथ की जा सकती है।
शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत शिक्षा और मनोविज्ञान का अध्ययन किया जाता है। अतः इसे समझने के लिए शिक्षा और मनोविज्ञान के अर्थ को समझना आवश्यक है। इसके अध्ययन के पश्चात ये शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ, परिभाषा, प्रकृति, कार्यक्षेत्र, उद्देश्य एवं उसकी विशेषताओं को समझना संभव हो सकेगा। अभी तक मैंने आपको इस इकाई के प्रस्तावना के अंतर्गत कुछ बातें बताईं। इस इकाई के अध्ययन के उपरांत आप इस योग्य हो जाएंगे। इसके निमित्त कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं। शिक्षा के अर्थ को स्पष्ट कर सकेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ को स्पष्ट कर सकेंगे, मनोविज्ञान के व्यापक तथ्य को समझ सकेंगे, मनोविज्ञान की प्रकृति को समझ सकेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान के विशेषताओं को समझ सकेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान के कार्यक्षेत्र को व्यापक स्तर पर वर्णित कर सकेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान के महत्व को समझ सकेंगे, शिक्षा और मनोविज्ञान के संबंध को स्पष्ट कर सकेंगे। उद्देश्य के पश्चात शिक्षा जो कि व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करती है, इसके अर्थ को समझना नितांत आवश्यक है। शिक्षा के अर्थ के संबंध में हम कह सकते हैं कि किसी भी राष्ट्र के विकास का मूल साधन शिक्षा है। शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। इसके द्वारा बालक की जन्मजात शक्तियों का विकास, उसके ज्ञान व कौशल में वृद्धि एवं व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है और उसे समय के साथ सभ्य एवं योग्य नागरिक बनाया जाता है। हम कह सकते हैं कि शिक्षा ही वह एक ऐसी विधा है, शिक्षा ही एक ऐसा टूल है जिसके माध्यम से समाज के किसी वर्ग विशेष में आवास करने वाले नागरिक का सर्वोत्तम विकास होता है। शिक्षा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है। इससे आशय यह है कि शिक्षा न केवल शिक्षित वर्ग का शिक्षार्थी सीखता है, अपितु समाज का लेमैन भी जीवन पर्यंत कुछ न कुछ सीखता रहता है। अनुभव आधारित शिक्षा प्रत्येक व्यक्ति समाज में प्राप्त करता रहता है। शिक्षा शब्द के अर्थ को समझने के लिए उसके शाब्दिक अर्थ को जानना उचित है। शिक्षा शब्द संस्कृत भाषा के सिच धातु से बना है। सिच शब्द का अर्थ है सीखना और सिखाना। शिक्षा को अंग्रेजी में एजुकेशन कहते हैं। यह एजुकेशन शब्द लैटिन भाषा से प्राप्त हुई है।
इसको दो शब्दों में डिवाइड किया जा सकता है। EDUCATION इज इक्वल टू, आप कह सकते हैं EDUCATION is equal to A and duco. ए से आशय अंदर से, जबकि ड्यूको का अर्थ होता है आगे बढ़ना। अतः शाब्दिक रूप में हम कह सकते हैं EDUCATION के परिप्रेक्ष्य में अंदर से आगे की तरफ बढ़ना। विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषाएं निम्नवत हैं। अनेक विद्वानों ने, अनेक फिलासफरों ने, अनेक शिक्षाविदों ने समय-समय पर शिक्षा की अनेक परिभाषाएं दी हैं, जिसमें कुछ परिभाषाओं का वर्णन मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा के सर्वांगीण सर्वोत्तम विकास से है। By EDUCATION I mean an all round drawing out of the best in child and man's body, mind and spirit. इसी प्रकार शिक्षा के संदर्भ में स्वामी विवेकानंद जी का कथन है, मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। EDUCATION is manifestation of perfection already present in man. Shankaracharya के अनुसार शिक्षा का अभिप्राय, शिक्षा का अर्थ, शिक्षा की परिभाषा सा विद्या या विमुक्त है, अर्थात शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए। भारतीय विद्वानों के पश्चात कुछ पाश्चात्य शिक्षाविदों ने भी शिक्षा को परिभाषित किया है, जिनमें प्लेटो महोदय के अनुसार शारीरिक, मानसिक तथा बौद्धिक विकास की प्रक्रिया ही शिक्षा है। इसी क्रम में अरस्तु महोदय ने शिक्षा को इस प्रकार परिभाषित किया है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण ही शिक्षा है। पेस्टालजी महोदय के अनुसार शिक्षा व्यक्ति की समस्त जन्मजात शक्तियों का स्वाभाविक, समरस तथा प्रगतिशील विकास है। फ्रोबेल महोदय ने शिक्षा की परिभाषा को कुछ इस प्रकार दिया है, शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक अपनी आंतरिक शक्तियों का बाह्य शक्तियों का रूप देता है। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर शिक्षा के संदर्भ में यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि शिक्षा उद्देश्यपूर्ण, अनवरत, चलने वाली गतिशील सामाजिक प्रक्रिया है, जिसके द्वारा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का विकास किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप वह अपने वातावरण से सामंजस्य स्थापित कर अच्छे ढंग से जीवन को प्रगति के पथ पर अग्रसर कर सकता है। इसके साथ ही प्रिय शिक्षार्थियों, मैंने शिक्षा के अर्थ एवं उसकी परिभाषा को आपके सम्मुख रखा। तत्पश्चात मनोविज्ञान क्या है, मनोविज्ञान का अर्थ क्या है, इस पर मैं कुछ बताने का प्रयास करूंगा। मनोविज्ञान का अर्थ, मनोविज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जो प्रकृति में पाए जाने वाले प्राणियों के मन एवं उनके अंदर पाई जाने वाली विभिन्न प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। मनोविज्ञान शब्द का अर्थ हुआ, विभिन्न विद्वानों ने मनोविज्ञान को परिभाषित करते हुए कहा कि मनोविज्ञान मन का विज्ञान है। मनोविज्ञान को अंग्रेजी में साइकोलॉजी कहते हैं। इसका प्रादुर्भाव यूनानी भाषा से हुआ है। साइकोलॉजी को दो भागों में विभक्त किया जा सकता है, या आप यह कह सकते हैं कि साइकोलॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है, साइकी एवं लोगस। साइकी से अभिप्राय आत्मा से है, जबकि लोगस का अभिप्राय अध्ययन करने से संबंधित है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि साइकोलॉजी या मनोविज्ञान आत्मा का अध्ययन है। वैसे तो मनोविज्ञान का इतिहास बहुत व्यापक है, बहुत व्यापक रहा है, परंतु आज इस ऑनलाइन क्लासेस में मैं इसकी संक्षिप्त रूपरेखा आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। मनोविज्ञान का अध्ययन सोलहवीं शताब्दी के आसपास प्रारंभ हुआ। प्रारंभिक अवस्था में मनोविज्ञान विषय को दर्शन शास्त्र के अंतर्गत स्थान प्राप्त था। मनोविज्ञान एक सेपरेट विषय के रूप में अस्तित्व में नहीं आया था। दर्शन शास्त्र के अंतर्गत ही यह समाहित था, इसके अंतर्गत ही इसका अध्ययन मनन किया जाता था। समय के साथ, या आप कह सकते हैं समय अंतराल के साथ, इसके स्वरूप में अनेक प्रकार के चेंजेज आए। अनेक प्रकार की चेंजेज कतिपय कारणों से आए। फिर शिक्षाविदों ने, विद्वज्जनों ने यह सोचा कि दर्शन शास्त्र के अंतर्गत मनोविज्ञान का अध्ययन करना उपयुक्त नहीं होगा, अतः मनोविज्ञान को एक अलग विषय के रूप में मान्यता दी गई। मनोविज्ञान के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में कुछ विद्वानों ने इसे कई कैटेगरी में विभक्त किया है। किसी ने कहा आत्मा का विज्ञान ही मनोविज्ञान है, किसी ने मन के विज्ञान को मनोविज्ञान कहा, किसी ने चेतना के विज्ञान को मनोविज्ञान माना और किसी ने व्यवहार के विज्ञान को मनोविज्ञान के अंतर्गत स्थान प्रदान किया। आत्मा का विज्ञान मनोविज्ञान है। इस संदर्भ में यूनानी दार्शनिक प्लेटो, अरस्तु, डेकार्टो ने ऐसा माना कि आत्मा का स्पष्ट रूप से प्रत्यक्षीकरण नहीं किया जा सकता। प्रत्यक्षीकरण न होने के कारण आत्मा को विज्ञान के अनुसार उपयुक्त नहीं माना जा सकता। वैज्ञानिक कसौटी पर यह विचारधारा उपयुक्त प्रतीत नहीं होती। प्रयोगों के आधार पर इससे निष्कर्ष या परिणाम प्राप्त नहीं हो सकते। अतः कालांतर में आत्मा का विज्ञान मनोविज्ञान है, इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया गया। मन का विज्ञान, जैसे आत्मा का प्रत्यक्षीकरण नहीं किया जा सकता, उसी प्रकार मन का भी प्रत्यक्षीकरण नहीं किया जा सकता। मन का निरीक्षण भी नहीं किया जा सकता, मन को प्रमाणित भी नहीं किया जा सकता, प्रयोग की कसौटी पर मन को भी कसा नहीं जा सकता। इन कारणों के आधार पर मन का विज्ञान ही मनोविज्ञान है, इस थ्योरी को भी विद्वज्जनों ने रिजेक्ट किया। इस दो थ्योरी में असफलता प्राप्त करने के पश्चात कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इसे चेतना का विज्ञान माना। उन्नीसवीं सदी के आसपास चेतना विज्ञान के प्रणेता या इस युग के विद्वान जैसे Vibe, William James, William Wundt ने इसे चेतना के विज्ञान के रूप में स्वीकार किया और कहा ये चेतना की क्रियाओं का अध्ययन करता है, परंतु इस पर सभी विद्वज्जन एक मत न हो सके।
क्योंकि मन को तीन स्तर में विभक्त किया जा सकता है, चेतन, अर्धचेतन, अचेतन। जबकि चेतन जो होता है वो अनुभव आधारित है, इसका प्रत्यक्षीकरण नहीं किया जा सकता, इसमें वैज्ञानिकता का अभाव है। अतः इन कमियों के कारण चूंकि यह भी प्रयोग की कसौटी पर कसा नहीं जा सकता, इस थ्योरी को भी विद्वजनों ने रिजेक्ट किया। लास्टली, व्यवहार के विज्ञान के रूप में वाटसन 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा। व्यवहारवादियों के अनुसार मनोविज्ञान की विषय वस्तु वस्तुनिष्ठ होनी चाहिए, जिसे देखा या सुना जा सके। व्यवहार को प्रयोग का विषय भी बनाया जा सकता है। व्यवहार में वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, अतः मनोविज्ञान को व्यवहार का मनोविज्ञान कहा जा सकता है। मनोविज्ञान के अर्थ में प्राप्त हुए अपेक्षित परिवर्तन के विषय को वुडवर्थ ने निम्नलिखित रूप में अभिव्यक्त किया है। वुडवर्थ महोदय ने कहा कि सर्वप्रथम आत्मा, फिर मन, फिर चेतना का त्याग किया। अब यह व्यवहार की विधि है, को स्वीकार किया जा सकता है। अतः आप कह सकते हैं कि मनोविज्ञान के क्षेत्र में, मनोविज्ञान के विषय में जो कतिपय थ्योरी दी गई कि आत्मा का विज्ञान मनोविज्ञान है, मन का विज्ञान मनोविज्ञान है, चेतना का विज्ञान मनोविज्ञान है, इन तीनों थ्योरीज को मनोवैज्ञानिकों ने रिजेक्ट किया, क्योंकि इसमें वैज्ञानिकता का अभाव था। इसमें किसी भी निष्कर्ष पर प्रयोग के माध्यम से पहुंचा नहीं जा सकता, कोई तथ्य इकट्ठे नहीं किए जा सकते, इसमें प्रत्यक्षीकरण नहीं किया जा सकता, जबकि व्यवहार अनुभव आधारित होने के कारण यह विज्ञान की कसौटी पर खरा उतरता है। इसमें वैज्ञानिकता का पुट होता है और जिस पार्ट में, जिस विषय में, जिस विषय वस्तु में वैज्ञानिकता पाई जाती है, निसंदेह उसमें सार्थक परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं। तो व्यवहारवादियों के अनुसार व्यवहार को मनोविज्ञान के अंतर्गत स्थान प्राप्त है। कुछ विद्वज्जनों ने मनोविज्ञान को परिभाषित किया, उसके अर्थ को बताया, परंतु परिभाषा के आधार पर मनोविज्ञान को समझना उपयुक्त होगा। मनोविज्ञान की परिभाषा के संबंध में मन महोदय ने कहा कि आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। इस परिभाषा में आप स्पष्ट देख सकते हैं कि आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध, जो मनोविज्ञान का रिलेशन है, वो वैज्ञानिक खोज से है। विज्ञान का प्रदर्शित होना इंडिकेट करता है कि व्यवहार का मनोविज्ञान ही वास्तविक मनोविज्ञान की परिभाषा को परिलक्षित करता है। क्रो और क्रो महोदय के अनुसार मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन करता है। इसी कड़ी में मार्गन महोदय ने कहा, मनोविज्ञान मानव एवं पशु व्यवहार का विज्ञान है। जबकि वाटसन महोदय ने इसे परिभाषित करते हुए बताया कि मनोविज्ञान व्यवहार का धनात्मक विज्ञान है। मैकडूवल महोदय के अनुसार मनोविज्ञान की परिभाषा इस प्रकार होगी, मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। शिक्षा के की प्रस्तावना, उसके उद्देश्य, उसके अर्थ, मनोविज्ञान के अर्थ एवं उसकी परिभाषाओं के उपरांत अब हम मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है इस संदर्भ में चर्चा करेंगे। मनोविज्ञान एक धनात्मक विज्ञान है जिसमें व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। बार बार फोकस किया जा रहा है कि मनोविज्ञान न आत्मा का विज्ञान है, न मन का विज्ञान है, न चेतना का विज्ञान है, अपितु यह व्यवहार का अध्ययन करता है। इसलिए मनोविज्ञान व्यवहारों का विज्ञान है। इसमें व्यवहार का अध्ययन वैज्ञानिक विधियों के माध्यम से किया जा सकता है। वैज्ञानिक विधि में किसी एक क्षेत्र की विषय सामग्री का व्यवस्थित रूप से अवलोकन, वर्गीकरण एवं विश्लेषण करके सामान्य निष्कर्ष निकाले जाते हैं और भविष्य की ओर संकेत किया जाता है कि आगे क्या होने वाला है। मनोविज्ञान भी अपने अध्ययन में वैज्ञानिक विधि को अपनाता है, इसलिए इसकी प्रकृति वैज्ञानिक कही जा सकती है। निष्कर्ष स्वरूप मनोविज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में इम्फेसिस है, फोकस है, हाईलाइटेड है कि इसमें वैज्ञानिकता का इनपुट है। वैज्ञानिकता का इनपुट होने के कारण निसंदेह इसे प्रयोग के आधार पर आंकड़ों के संग्रहण, अनुभवों इत्यादि को साझा किया जाता है और एक कंक्रीट निष्कर्ष प्राप्त किए जा सकते हैं। अब मैं आपको मनोविज्ञान की क्या विशेषताएं हैं उस संदर्भ में बताने का प्रयास करूंगा। मनोविज्ञान विधायक विज्ञान है। मनोविज्ञान के अंतर्गत व्यवहार का वस्तुनिष्ठ अध्ययन किया जाता है। इसके अंतर्गत मनुष्य की अनुभूति का अध्ययन किया जाता है। मनुष्य क्या अनुभव कर रहा है, मनुष्य क्या सीख रहा, मनुष्य की क्या गतिविधि है। मनोविज्ञान में मनुष्य की चेतन अचेतन संबंधी क्रियाओं व अनुभवों का अध्ययन किया जा सकता है। मनोविज्ञान प्रयोगात्मक अध्ययन सामग्री को अपनाता है। इसमें पशु एवं मनुष्य पर मनोवैज्ञानिक प्रयोग किए जाते हैं। मनोविज्ञान प्राणी के प्रकृति के साथ समायोजन की क्रियाओं का अध्ययन करता है। मनोविज्ञान मनुष्यों एवं पशुओं के व्यवहारों का संबंध वातावरण के साथ समायोजित कर उनके ऊपर पड़ने वाले प्रभावों का विस्तृत अध्ययन करता है। निसंदेह हमें अपूर्ण विश्वास है कि आप शिक्षा के अर्थ, उसकी परिभाषा तथा मनोविज्ञान के अर्थ, उसके ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य, परिभाषा, उसकी प्रकृति एवं विशेषताओं के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी मेरे इस ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से प्राप्त कर सके होंगे। भविष्य में मैं इसके बचे हुए पार्ट, चूँकि शिक्षा मनोविज्ञान के ज्ञान को प्राप्त करने के लिए शिक्षा क्या है, मनोविज्ञान को समझना अति आवश्यक था। अतः अभी तक मैंने आपको शिक्षा एवं मनोविज्ञान के संबंध में सामान्य जानकारी दी। मैं अपने अगले लेक्चर में शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ, कार्यक्षेत्र, स्वरूप, विशेषता, उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डालेंगे। निसंदेह हमारे प्रिय शिक्षार्थियों, आपको इस लेक्चर से लाभ मिला होगा। यदि इस चैप्टर को पढ़ने के उपरांत आपको किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो आप विश्वविद्यालय के मुख्य परिसर उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के शिक्षा विद्या शाखा में फेस टू फेस माध्यम से संपर्क कर या चैट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से अपनी समस्या को लिखकर मुझसे उसका निदान प्राप्त कर सकते हैं। आपने मुझे सुना, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।